Everyone, welcome again to Ankit Chaudhary Education and Organic chemistry के क्लास 11 सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ नेमिंग एंड ऑल्सो हम साइक्लिक कंपाउंड की नेमिंग भी समझेंगे। यार एक चीज़ मैं बताता हूँ आपको, अगर हमारे पास एक लॉन्गेस्ट चेन के अंदर फॉर एग्जांपल एक लॉन्गेस्ट चेन है, इसमें कहीं पे कुछ आता है तो इसे हम कहते हैं ब्रांच, राइट। अब अगर इस ब्रांच में भी कोई और अल्काइल ग्रुप जुड़ जाए तो ब्रांच का भी तो ब्रांच हो सकता है, समझने वाली बात है। मान लीजिए कि ये हमारे पास एक ब्रांच है, इस ब्रांच में मैं एक और ब्रांच ये ऐड कर देता हूँ। अच्छा, ये जो ब्रांच है ये किसी मेन कार्बन चेन के साथ लिंक होगा, तो जब मैं ब्रांच में भी ब्रांच ऐड कर देता हूँ तो ये स्पेशल केस आता है, ये ब्रांच टू ब्रांच ग्रुप कहलाता है। अब इसके नाम कैसे रखे जाते हैं, देखिए ध्यान से समझिए। ये जो लॉन्गेस्ट चेन है फिलहाल इसके लिए तो यही इसका लॉन्गेस्ट चेन है, वो अदर अलग बात है कि ये वाला जो लॉन्गेस्ट चेन इसका किसी और के लिए ब्रांच साबित हो रहा है, राइट। ये किसी और का ब्रांच है, बट इसके लिए तो यही लॉन्गेस्ट चेन है, पेरेंट चेन है। तो जो इसका पेरेंट चेन होगा, आपको करना यह है कि उससे एक कार्बन कम काउंट करना है, यानी कि आपको दिख दो रहा है मगर होगा तीन, तीसरा लिंक्ड होगा पेरेंट चेन के साथ, राइट। तीसरा जो यहाँ पे होगा वो पेरेंट चेन के साथ लिंक होगा, तो इसका नाम ऐसे रखा जाएगा। एक्चुअल में तो तीन ही है, ठीक है, तो तीन को हम कहते हैं प्रॉप, ठीक है। इसका नाम होता है आइसोप्रोपाइल, ठीक है। ध्यान रहेगा कि तीन कार्बन चेन है, तीसरा लिंक्ड है main branch, main parent chain के साथ, और ये जो ब्रांच है ये इसका पेरेंट चेन है, राइट। ये जो है पेरेंट चेन एक्ट कर रहा है इसके ब्रांच के लिए। तो I hope समझ गए होगे, ठीक है। तो इस केस में अगर हम आए तो यहाँ पे आपको दिख तीन रहा है मगर होगा चार, चौथा किसी और के साथ लिंक होगा, तो चार के लिए हम क्या यूज वर्ड यूज़ करेंगे, ब्यूट। तो इसका नाम हो गया सेक ब्यूटाइल। क्यों? क्योंकि इस केस में ये वाला जो है ये एज अ ब्रांच एक्ट कर रहा है इसके लिए, ठीक है, मतलब ब्रांच का भी ये ब्रांच हो गया। इसमें आइए, यहाँ पे तीन दिख रहा है बट अगेन ये भी चार होगा क्योंकि ये जो आगे कंटिन्यू हो रहा है ये मेन पेरेंट चेन के साथ लिंक्ड होगा, तो ये भी हो गया ब्यूट। अगेन इसका नाम है आइसोब्यूटाइल, समझ में आ गया अच्छे से। इसका नाम है सेक ब्यूटाइल, ठीक है, सेकेंडरी। ये कुछ कॉमन नेम जो आपको याद रखने पड़ेंगे। इस केस में आइए, समझिए इस बात को। देखिए होगा एक ही, ये वाला जो दिख रहा है आपको, ये जो है ये इसका ब्रांच है, राइट, इस, इस लॉन्गेस्ट चेन का, और ये लॉन्गेस्ट चेन ये किसी और का ब्रांच है, यानी कि यहाँ से ये किसी और का ब्रांच है। तो आपको यहाँ पे तीन दिख रहे होंगे, आपको यहाँ पे तीन दिख रहे होंगे, बट है यहाँ पे एक, ओ सॉरी, आपको तीन दिख रहे होंगे बट ये चौथा किसी पेरेंट चेन के साथ लिंक होगा। तो यह चार कार्बन का जो यहाँ पे चेन चलेगा उसको ब्यूटी बोलेंगे, और ये हो गया इसका ब्रांच, राइट। तो इसे कहेंगे टर्शरी ब्यूटाइल, याद रहे tertiary butyl, tertiary butyl, okay, spelling देख लेना यार। अ, चौथा यहाँ पे आते हैं फोर्थ स्ट्रक्चर में, that is यहाँ पे अगेन आपको पांच दिखेगा। देखिए एक दो तीन चार, अगर यहाँ पे ध्यान से देखिए एक एक दो तीन और ये चार, और ये किसी और के साथ लिंक होगा तो पाँच हो गया, तो ये हो गया पेंट, राइट। पाँच को पेंट कहते हैं, पेंटाइल हो गया क्योंकि ये खुद भी तो ब्रांच है ना, तो अल्काइल ग्रुप से बिलोंग करते हैं, है ना, ब्रांच हमेशा अल्काइल ग्रुप से बिलोंग करते हैं। वो अलग बात है कि इस ब्रांच का भी अपना एक ब्रांच आ गया ये वाला।
ठीक है, या तो आप इसको ब्रांच कंसीडर कर लीजिए या फिर इसको कंसीडर कर लीजिए। तो अगर ये ब्रांच हो गया इस वाले पेरेंट चेन का तो इसका नाम क्या होगा, पेंटाइल। ठीक है, अब ये ब्रांच की वजह से इसे कहेंगे नियोपेंटाइल। तो यार ये एक छोटी सी बात थी कि हम ब्रांच में जब कभी ब्रांच के अंदर, ब्रांच में अगर ब्रांच आ जाता है तो उसकी नेमिंग कैसे करते हैं, ब्रांच टू ब्रांच की बात की थी मैंने यहाँ पे, राइट। अब ब्रांच टू ब्रांच के बेस पे कुछ नेमिंग करेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक ऑल the best.